पर कुम्भ होता है, जिसे देशी भाषा में कंधा या काद कहा जाता है, अंग्रेजी में इसे हम्प कहते हैं, इसके कुम्भ के अंदर सूर के तुनाडी होती है, वैदिक विज्ञान के अनुसार कहा जाता है, सूर के तुनाडी बहरी वातावरन से आवशक औशधिय पदार को ग्रहन कर उन्हें दुग्ध मूत्र और गोबर में उत्पन्न करती है जो अधिक से अधिक पॉष्टिक गुणकारी एवं उपयोगी सिद्ध होते हैं इस नाडी की वजह से देशी गाय के मूत्र में तामबा और दूद घी में स्वन लवन पाए जाते हैं जिसकी कारण दे प्रकार के पदार्तों की उपलब्धी गाय के दूद में होती है जैसे 6 प्रकार के विटमिन्स, 8 प्रकार के प्रोटीन्स, 25 प्रकार के खनीज, 21 प्रकार के अमीनो ऐसिद, 4 प्रकार के फासफोरस और 2 प्रकार के कलुकोस इत्यादी ये सूरे केतु नाड़ी, सौरमंडल के सूरे, चंद्रमा तथा भ्रमान के सभी चमकते या टिम्टिमाते तारों, ग्रहों, उपक्रहों के उर्चाओं तथा प्रकाश की क्रिणों को ग्रहन करके गाय को प्रदान करती है जिसके कारण देशी गाय से दू, दही, घी, मूत्र एवं गोबर जैसे अत्यदिक लाबकारी पदार्थ प्राप्त होते हैं ये कुंब, अथवा कांधिया कंधा तथा सूरे केतु नाड़ी विदेशी नसल की गायों में बिलकुल नहीं पाय जाते हैं इनकी पीट सपाठ होती है देशी गाय की गर्दन के नीचे लटकी नर्म एवं कोमल तवचा होती है जिसे गल कंबल कहते हैं ये गल कंबल गाय को अत्यधिक तापमान से बचाती है गाय तथा गाय द्वारा उत्पादित पदार्थों में प्रतिरोदक शम्ता को बढ़ाती है ये गल कंबल विदेशी गायों में नहीं पाया जाता है जिसके कारण उनके अंदर गाय तथा गाय द्वारा उत्पादित पदार्थों में प्रतिरोधक्षम्ता, न्यून्तम या शून्ने के बराबर होती है देशी गाय के कान आमतौर पर लंबे होते हैं जबकि विदेशी गाय के कान आमतौर पर छोटे होते हैं देशी गाय के सिंग आम तोर पर लंबे एवं पिरामेड के आकार के होते हैं जो वास्तविक तोर पर मजबूत बुनियाद का काम करते हैं एवं भ्रमांड ये तरंगों को ग्रहन कर उन्हें पंच गव्वे के लिए सही उर्जा में परिवर्थित कर देते हैं ज्यादातर विदेशी नसल की गाय में सिंग होते ही नहीं है कुछ नसल में पाई जाते हैं लेकिन अत्यदिक छोटे आकार में जिसके कारण भ्रमांड ये तरंगों को ये ग्रहन नहीं कर पाती है देशी गाय का मुखमंडल कोलाकार होता है जो दिखने में अच्छा लगता है और विदेशी गाय का मुखमंडल चपता होता है जो दिखने में भद्दा लगता है देशी गाय की आवाज मधुर एवं मनमोहक होती है विदेशी गाय की आवाज करकरी एवं अप्रिय लगती है देशी गाय की खुरें छोटी होती हैं और जो एक दूसरे से काफी लगी होती हैं जो वातावरण के अनुसार सुरक्षा प्रदान करती हैं विदेशी गायों की खुरें काफी खुली और बड़ी होती हैं जो वातावरण के अनुसार असंतुलित होती हैं व्यज्ञानिक दृष्टी से देशी गाई काफी बुद्धी शील होती हैं। देशी गाई की प्रक्रती या स्वभाव में अपने बचछडे के प्रती इसने और प्यार का बंधन इस पश्टरूप से देखा जा सकता है। विदेशी गाय वैज्ञानिक दृष्टी से बुद्धी शील नहीं होती है और ये अपने बच्छडी से लगाव नहीं रखती। देशी गाय में सुरक्षा प्रदान शक्ती रेसिटंस पावर अत्यधिक होती है जिसके कारण वो भारत के किसी भी मौसम के अनुकूल अपने को ढालने में सक्षम होती है। देशी गाय में शाररिक शक्ती और स्फूर्ती अत्यधिक होती है जिसके कारण बगैर ठके काफी दूर तक विचरण कर सकती है। एवं शान्ती पूर्ण हो जाता है जबकि विदेशी गाय में ये उर्जान नहीं होती है। भारतिय कुम्भ या कांधे वाली गाय अकसर सफेद रंकी पाई जाती है। देशी गाय आमतोर पर कम मात्रा में खाना खाती है और संतोलित मात्रा में पाने पीती है। इस प्रकार कम अंटिबायोटिक्स के सेवन करने से देशी गाय में प्रतिरोधक शमता अधिक होती है। देशी गाय से उपलब्ध पंच गव्य वास्तविक रूप से शुध एवं सुगंधित होते हैं। जबकि विदेशी गाय का पंच गव्य उत्तेजक, मलजनित, दुरगंध और गंदगियों से भरा होता है। देशी गाय कीट पतंग जैसे जीवों से मुक्त रहती है और मुक्त ही चरती है। मक्खी एवं मच्छरों को भगाती है। इसका कारण देशी गाय के शरीर में अंद्रूनी ग्लैंट से पैदा होने वाली तैलिय पदार्थों जैसी फिसलन होती है। जिससे इनका शरीर साफ सुथरा रहता है जबकि विदेशी गाय गंदी रहती है और मक्खी मच्छर उसके चारों और भिंभिनाते रहते हैं। ये बात इसपश्ट लिये है कि भारत्य देशी गाय देखने में चमकदार और तेजस्वी लगती है जबकि विदेशी गाय डरावनी और गुस्सेली लगती है। देशी गाई की पीठ सुन्दर और गोलाकार होती है, जबकि विदेशी गाई की पीठ कुछ अजीब सी कोण आकरिती की होती है, भारतिय देशी गाई का गोबर एक प्रकार की पतली परत से ढखा होता है, जो सुगंधित लगती है, जबकि विदेशी गाई का गोबर दुरग से वर्धक होता है और विदेशी गाय का दुग्द जिसे संकेतिक शब्द में एवन कहा जाता है सेवन में संधे और प्रश्ण जनक है यहां पर पहले हमें यह समझ लिना चाहिए कि एटू दूद और एवन दूद क्या है जीब विज्ञान के अनुसार भारतिय देसी गाय के 209 तत्व के DNA में 67 पद परिस्थित अमिनो एसिद प्रोलीन पाया जाता है किसी कारणवश जब गाय के DNA में प्रोलीन एमिनो एसिद हिस्टिदिन के साथ उत्परिवर्तित हो गया तो इस प्रक्रिया को म्यूटेशन कहते हैं भारतिय देसी गाय के दूद में प्रोलीन अप पूर्वक अपने पडोसी स्थान 66 परिस्थित अमिनो एसिद आइसो लियोसीन से जुड़ा रहता है परंतु जब प्रोलीन के स्थान पर हिस्टिदीन आ जाता है तब इस हिस्टिदीन में अपने पडोसी स्थान 66 परिस्थित आइसो लियोसीन से जुड़े रहने की प्रोटा प्रोटीन स्वच्छंद रूप से मानव शरीर में अपना अलग स्थित्व बना लेता है। इस साथ अमीनो एसिट के प्रोटीन को BCM7 यानि बीटा कासो मोर्फिन 7 नाम दिया जाता है। BCM7 एक अफीम परिवार का नशीला तत्व है जो मानव स्वास्थे पर अपनी श्रेनी के दूसरे अफीम जैसे ही नशीले तत्वों जैसा दुश प्रभाव डालता है। जिस दूद में ये विशेला मादक पदार BCM7 पाया जाता है उस दूद को एवन दूद का नाम दिया ग होता है। भारतिय देसी गाय के दूद में BCM7 नाम का विशेला मादक तत्व नहीं पाया जाता। इसलिए इसे A2 दूद कहा गया है। हाल ही में National Bureau of Animal Genetic Research ने बयान दिया है कि भारतिय देसी नसल की गायों का दूद उत्तम गुणवत्ता से भरपूर है। शोध कारें को प् गाय उत्तम गुण संपन्दूद प्रदान करती है। जबकि विदेशी गायों के दूद में मानव स्वास्य के लिए उत्तम गुण नहीं पाये जाते। एवन दूद ही उत्तम करती है। एवन दूद मनुष्य की शरीर में पहुँचकर दो या अधिक प्रकार के अमीनो एसिट उत्तम करता है। जिने हम टेप्टाइड या BCM-7 कहते हैं। ये मानव शरीर के अंदर पहुँचकर गंभीर बिमारियों को उत्तम करते हैं। एक लिटर एवन दूद में 24-32 ग्राम कैसीन पाए जाते हैं और जिसमें 9-12 ग्राम BCM-7 लगभग 2 चाय के चम्मच पाए जाते हैं जो शरीर के लिए हानिका रखें। भारतिय देसी गाय के दूद में अत्यधिक मात्रा में पौश्टिक तत्व पाए जाते हैं जैसे साइटोकाइन्स और उप्योगी खनेच तत्व जो शरीर के लिए बढ़ती शक्तियों को प्रदान करते हैं। मानव शरीर के लिए आदर्श, पून, कैल्शियम और मैगनीशियम की मात्रा अनुपातिक रूप में दो अनुपात एक होनी चाहिए। जबकि एवन दूद में कैल्शियम और मैगनिशियम की मात्रा अनुपातिक रूप में दस अनुपात एक है जो मानव शरीर के लिए अत्यधिक खाने का रख है मैगनिशियम शरीर के लिए इस्थिर्ता वसंतुलन का काम करता है पाचन शक्ति को बढ़ाता है खोन में नियमित रूप से तरलता तथा प्रवह कायम करता है मान स्पेशियों में भी परिवर्तन शील प्रक्रिया को चालू रखता है जब मानव शरीर में कैल्शियम अधिक मात्रा में हो जाता है तो शरीर कमजोर और स्थूल हो जाता है ये मनुशे के रक्तचाप को अन्यमित कर देता है जिससे किसी को भी हार्ट अटैक या हार्ट फेल हो सकता है मैंगनीशियम मानव शरीर के लिए अति आवश्यक है क्योंकि इसकी प्रक्रिया में 300 से अधिक उपकारी प्रक्रिया संतुलित अवस्थाओं में चलती रहती है इसलिए मैंगनीशियम को वैग्यानिकों ने नाम दिया Catalyst of Life यानि जीवन स्फूर्ती एवन दूद में मैंगनीशियम की मात्रा हमेशा कम होती है एवन दूद के सेवन से मानव शरीर में गंभीर बिमारिया उत्पन हो जाती है जैसे Acne, Eczema, Upper Respiratory, Infections, Asthma, Allergies, Bronchitis, Diabetes, Cardiac Problems, Mental Disorders, Parkinson's, Multiple Sclerosis, Obesity, Ischizofrenia, RTO Sclerosis and Intolerance Bloating Thank you, thank you, thank you, thank you